सो, ये वीडियो जो है वो सेकेंड टाइम रिकॉर्ड हो रहा है। पहली बार जब मैंने रिकॉर्ड का बटन दबाया था मैंने चेक नहीं किया था कि रिकॉर्ड का बटन जो है वो ऑन है या ऑफ है, और मैं ऐसे ही बोलते गया, आधे घंटे का वीडियो ऑलरेडी बन चुका था। और फिर उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि भाई रिकॉर्ड का बटन जो है वो ऑफ था, तो बहुत एक ट्रेजेडी हो गई। फिर मैं सोचा कि फिर से इस वीडियो को रिकॉर्ड कर देते। तो आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करेंगे वो है अनंतराज। अब अनंतराज जो है इसका business model मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, क्योंकि ये जो कंपनी है ये अच्छे खासे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, मतलब 80 के पीई पे अवेलेबल है और पीजी का कुछ 1.77 है। और कंपनी जो है अपने रेवेन्यूज़ बहुत फास्ट पेस पे इंक्रीज करते जा रही है। इसके साथ साथ जिस सेगमेंट के अंदर ये काम करती है वो सेगमेंट है डेटा सेंटर्स। अब अनंतराज का मैक्सिमम बिजनेस जो है अभी तक डेटा सेंटर्स पे शिफ्ट नहीं हुआ, इनका मैक्सिमम बिजनेस रियल एस्टेट के अंदर है। अगर आप रियल एस्टेट के अंदर इनका portfolio मिक्स देखोगे तो ग्रुप हाउसिंग से इनके कुछ ग्रुप हाउसिंग में इनके कुछ ऑनगोइंग और अपकमिंग प्रोजेक्ट्स आपको दिख सकते हैं, जो कि ग्रुप हाउसिंग के अंदर है, विलास फ्लोर्स के अंदर है, D D J A Y plots के अंदर है, अफोर्डेबल हाउसिंग के अंदर भी इनके कुछ प्रोजेक्ट चल रहे हैं। और इनके कमर्शियल portfolio के अंदर आप देख सकते हो कि डेटा सेंटर्स है, इसके साथ साथ आपके जो ऑफिस स्पेसेस है, I T parks है, एम्बेसीज वगैरह भी ये अनंतराज जो है बनाता है। इसके साथ साथ इनका रिटेल भी है जहाँ पे ये मॉल्स बनाते हैं, मॉल्स की जगह ये लोग रियल एस्टेट वगैरह कंस्ट्रक्ट करते हैं। और इनका एक होटल्स वाला सेगमेंट भी है जहाँ ये हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के अंदर रियल एस्टेट वगैरह के अंदर भी ये कंपनी जो है एंटर हो चुकी है। तो बेसिकली एक डाइवर्सिफाइड कंपनी है, लेकिन इसका सबसे अट्रैक्टिव सेगमेंट जो मुझे लगता है वो अब सबको पता है कि रियल एस्टेट सेगमेंट सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा अपसाइकल चल रही है अभी फ़िलहाल तो, क्योंकि रियल एस्टेट कंपनी जो होती है वो मैक्सिमम अपनी प्री सेल्स जो है वो रिपोर्ट कर रही है। इसके साथ साथ अगर आप रेवेन्यूज़ को कंपेयर करोगे तो रियल एस्टेट कंपनीज जो है अच्छे खासे रेवेन्यूज़ रिपोर्ट कर रही है, लेकिन रियल एस्टेट कंपनीज के अंदर रेवेन्यूज़ जो है वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं होता है। रियल एस्टेट कंपनीज के अंदर प्री सेल्स का नंबर जो होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, जो कि आपको वो नोटिस करनी चाहिए। तो अगली बार आप कभी भी रियल एस्टेट कंपनीज को एनालाइज करो तो प्री सेल्स वाला नंबर देखना, वो नंबर जो है वो ज़्यादा बेटर होगा। फिर इसके बाद बात करें तो डेटा सेंटर्स का जो इनका सेक्टर है, मतलब इनका जो बिजनेस है, बिजनेस का जो इनका सेक्टर है डेटा सेंटर वाला, वो मुझे सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। अब क्यों लगता है वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि डेटा सेंटर्स का जो पेनिट्रेशन है इंडिया के अंदर वो इंक्रीज़ होते जा रहा है, इंडिया के अंदर डेटा का भी पेनिट्रेशन इंक्रीज़ होते जा रहा है, इसलिए डेटा सेंटर्स वाला मुझे बड़ा अट्रैक्टिव लगता है। और लिस्टेड स्पेस के अंदर बहुत ऐसी कम कंपनीज हैं जो कि डेटा सेंटर्स के ऊपर काम कर रही है, और डेटा सेंटर्स इंडिया के ऊपर, मतलब इंडिया के अंदर बेसिकली बहुत बड़ी ग्रोथ स्टोरी बन सकती है। तो ये जो चीज़ है जो कि हमको नोटिस करनी चाहिए। अब रेवेन्यूज़ की बात करें तो कंपनी अपने रेवेन्यू जो है पिछले चार साल के अंदर 78% कैगर से इंक्रीज कर रही है, एबिटा 89% कैगर से और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो 189% के कैगर से इंक्रीज करते जा रही है। इस साल अगर हम देखोगे ईयर ऑन ईयर कंपेयर करोगे तो एफ आई ट्वेंटी थ्री और एफ आई ट्वेंटी फोर के अंदर कंपनी ने जो अपने रेवेन्यूज़ है वो 50% से इंक्रीज किए और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो 81% परसेंट से इंक्रीज हुआ है। मतलब कंपनी को जो है ऑपरेटिंग लेवरेज मिल रहा है। अब ऑपरेटिंग लेवरेज किसी भी कंपनी को जब मिलता है जब उसके सेल्स के नंबर से उनके प्रॉफिट के नंबर जो है वो ज़्यादा होते हैं, क्योंकि कंपनी जो है कॉस्ट एफिशिएंसीज यूज़ कर रही है, इनके जो बाकी फिक्स्ड कॉस्ट है वो कम हो रहे हैं, जिसकी वजह से company higher profitability number report कर रही है अपने रेवेन्यूज़ के हिसाब से। तो इस केस को ऑपरेटिंग लेवरेज बोलते हैं। कंपनी जो है अपना डेट जो है वो कॉन्स्टेंटली रिड्यूस करते जा रही है, जो कि कुछ लोगों के लिए एक पॉजिटिव बात भी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए एक नेगेटिव बात भी हो सकती है, क्योंकि कंपनी के मैनेजमेंट ने अपने कॉन कॉल के अंदर एक स्टेटमेंट दिया है कि हम जो है एक डेट अवर्स कंपनी है, हम जो है एक डेट अवर्स मैनेजमेंट है, मतलब हम मैक्सिमम केसेस में ट्राई करेंगे कि डेट ना ले, बट ये डेट बेसिकली इनका मैक्सिमम कोशिश यही है कि ये डेट ना ले। अभी इनके पास ऑलरेडी डेट बहुत पड़ा हुआ है, तो इनकी कोशिश ये है कि एफ आई ट्वेंटी फोर के एंड तक, मतलब दिसंबर तक ये जो कंपनी है वो बेसिकली डेट फ्री हो जाएगी। तो इनकी मैनेजमेंट की यही कोशिश है कि ये डेट ना ले, बट ये एक मुझे नेगेटिव सा एस्पेक्ट लगता है, क्योंकि किसी भी कंपनी को अगर ग्रो करना है तो उसे डेट लेना पड़ता है, या फिर कोई टाइम आ जाए कि कंपनी को ग्रो करते रहना है तो उस टाइम पे कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसे ओपन होना चाहिए डेट लेने के लिए। तो अब देखते हैं कि आगे किस तरीके से मैनेजमेंट जो है एग्जीक्यूट करता है। बट ऐसे तो मैनेजमेंट जो है बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, डेटा सेंटर्स को लेकर अच्छे नंबर्स दे रहा है, रियल एस्टेट को लेकर अच्छे से नंबर्स दे रहा है। ये उस सारे बिजनेस को देखोगे तो मैनेजमेंट जो है सारे बिजनेस सेगमेंट्स के लिए अच्छे नंबर्स दे रहा है। बट ये जो डेट वाली बात थी ये मुझे थोड़ी सी नेगेटिव तरफ खींच दी मैनेजमेंट को, तो ये मुझे एक नेगेटिव लगा कि जो कि मुझे हाईलाइट करना चाहिए। फिर उसके बाद बात करें तो इनका जो डेट है वो कॉन्स्टेंटली रिड्यूस हो रहा है, जो कि एक अच्छी बात है, क्योंकि कंपनी जो है अपना लेवरेज रिड्यूस कर रही है, जिसकी वजह से कंपनी को जो है रिस्क भी रिड्यूस होते जा रहा है। फिर फाइनेंशियल हाईलाइट्स की बात करें इस कंपनी के बारे में तो इनका जो बोरोइंग कॉस्ट है वो भी धीरे धीरे रिड्यूस होते जा रहा है, मतलब टेन परसेंट के नीचे चले गया इनका बोरोइंग कॉस्ट। और फिर उसके बाद बात करें तो इनके स्टेट रेसिडेंसीज के अंदर कंस्ट्रक्शन वर्क वगैरह स्टार्ट हो चुका है। ती-, साढ़े तीन से चार साल के अंदर ये जो काम है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। डेटा सेंटर्स के अंदर ये सबसे बड़ा एक्सपांशन कर रही है। इनका मानेसर के अंदर Q one F I twenty five तक कुछ अभी थ्री मेगावाट का जो प्लांट है वो आ रहा है, एडिशनल थ्री मेगावाट का। फिर उसके बाद पाने पंचकुला के अंदर इनका जो सिक्स मेगावाट का कुछ प्लांट आ रहा है एडिशनल वाला, और जो दूसरा है एक और बड़ा प्लांट ये लोग लेके आ रहे हैं राय में, जहाँ पे इनका कुछ प्लांट का साइज़ होगा टू हंड्रेड मेगावाट। तो बेसिकली कंपनी के मैनेजमेंट ने प्लान कर कर रखा है कि इन्हें थ्री ज़ीरो सेवन मेगावाट के जो डेटा सेंटर्स है वो ओपन करके रखने। अब पहले हम इनकी स्ट्रैटेजिक प्रायोरिटीज डिस्कस कर लेते हैं। तो कंपनी के पास जो है फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ का जो है लैंड बैंक, लैंड बैंक मतलब बेसिकली आपके लैंड के वैल्यूएशन नहीं है, कंपनी जो है फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ जो है वो रेवेन्यू जनरेट कर सकती है इनके पास जो अवेलेबल लैंड बैंक है उससे फोर टू फाइव ईयर्स के अंदर। और इसके साथ साथ इनके पास हंड्रेड एकर्स का लैंड भी पड़ा हुआ है दिल्ली के अंदर, और ये डेटा सेंटर्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा एक्सपांशन कर रहे हैं। अब Anant Raj being a real estate company, इसके पास डेटा सेंटर्स के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है डेटा सेंटर्स स्टार्ट करने के लिए। अब ये क्यों हो जाता है? क्योंकि बेसिकली अनंत राज जो है एक रियल एस्टेट कंपनी है, इसके पास सारी आपकी जो रियल एस्टेट वाली चीज़ें हैं, जैसे कि आपका लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, ये सारी अवेलेबल होती है। और डेटा सेंटर्स को कभी भी बिल्ड करना होता है तो कुछ सेवेंटी पर सेवेंटी करोड़ के आसपास का कॉस्ट आता है डेटा सेंटर्स को बिल्ड करने के लिए।
और ये जो कंपनी है, इनके पास ऑलरेडी लैंड पड़ा हुआ है, ऑलरेडी बिल्डिंग्स पड़ी हुई है, इन्हें कुछ नहीं करना है, सिर्फ डेटा सेंटर सेटअप करने वहाँ। तो इनका जो कॉस्ट है कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। तो अनंत राज का एक डेटा सेंटर सेटअप करने का कॉस्ट 26 करोड़ के आसपास का जा रहा है, सिर्फ उससे ज़्यादा नहीं जा रहा है। तो इसलिए डेटा सेंटर्स में बहुत फास्ट एक्सपांड एक्सपांड कर रहे हैं। कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो भी डेटा सेंटर्स इस सेगमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा बुलिश है। और डेटा सेंटर्स की नीड भी है इंडिया के अंदर, क्योंकि डेटा का जो पेनिट्रेशन है इंडिया के अंदर कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होते जा रहा है। और डेटा सेंटर्स के साथ ये जो है क्लाउड सर्विस अडॉप्शन भी कर रहा है। अब क्लाउड सर्विस की बात करें तो इनका जो एक क्लाइंट है टी सी एन एल, उन्होंने इन्हें बोला था कि क्लाउड सर्विसेज इन्हें स्टार्ट करना है। क्लाइंट का नाम मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, बट उन वो क्लाइंट ने ही आकर इन्हें बोला कि आप क्लाउड सर्विसेज जो है वो स्टार्ट करो, जिसकी वजह से इनके रेवेन्यूज़ पे अच्छा खासा बम्प देखने मिल सकता है हमें। और अब ये जो क्लाउड सर्विसेज स्टार्ट होगी ये कोवर्किंग के अंदर, कोवर्किंग मॉडल के अंदर ही स्टार्ट होगी, जिसमें इनका जो क्लाइंट है और अनंत राज दोनों मिलकर क्लाउड सर्विसेज स्टार्ट करेंगे। बट डेटा सेंटर जो है वो पूरे अनंत राज के ही रहेंगे। अब डेटा सेंटर्स का मॉडल क्या है कि ये लोग डेटा सेंटर्स बना के रखेंगे, 10 से 15 साल की लीज पे डेटा सेंटर्स को लेंड करेंगे और लीज पे देंगे लोगों को, और डेटा सेंटर से जो है फिक्स्ड रेंट जो है अनंत राज के पास आता रहेगा। अब मैनेजमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा रेंट ओरिएंटेड है, जो कि एक पॉजिटिव बात लगी मुझे इस कंपनी के मैनेजमेंट के बारे में, क्योंकि बेसिकली कंपनी का मैनेजमेंट यही बोला उनके अंदर कि आ, उनके कॉनकॉल के अंदर कि डेटा सेंटर जो है इनके लिए एक नया स्पेस है बहुत ज़्यादा, बट रेंट लेना, रेंट कलेक्ट करना इनके लिए एक बहुत ज़्यादा पुराना स्पेस है, क्योंकि बहुत टाइम से रियल एस्टेट के अंदर है। तो इसलिए डेटा सेंटर्स के तरीके भी, डेटा सेंटर्स भी उन्होंने उसी तरीके से खोला है कि ये लोग क्या करेंगे कि डेटा सेंटर सेटअप करेंगे और वहाँ से बस रेंट कलेक्ट करते रहेंगे। तो इन्होंने इनका जो है क्लाउड सर्विसेज सेटअप करने का भी प्लान है, बट मैक्सिमम जो रेवेन्यू जनरेट करेंगे वो रेंट से ही होगा डेटा सेंटर्स के अंदर। और एक और बात जो है कि इंडिया के अंदर डेटा सेंटर्स के जो टॉप फाइव ऑपरेटर्स है उनका कुछ मार्केट शेयर 51% के आसपास चले गया, पिछले साल जो है 77% के आसपास था। इसका मतलब ये है कि जो दूसरे अनऑर्गेनाइज प्लेयर है, आपके जो टॉप फाइव प्लेयर्स है, जो नीचे वाले प्लेयर्स है, उनको अपॉर्चुनिटी मिल रही है, उनका जो मार्केट शेयर है वो इंक्रीज होते जा रहा है। तो अनंत राज जैसी जो कंपनीज है इनके लिए एक पॉजिटिव बात हो जाती है, क्योंकि ये अपना मार्केट शेयर डेटा सेंटर्स के अंदर इंक्रीज कर सकती है। तो ये इस कंपनी के ये इस कंपनी के लिए एक और पॉजिटिव बात हो जाती है। और इसके साथ साथ कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसने बोला है कि अभी प्रेजेंट जो इंडिया की कैपेसिटी है उससे कुछ चार से पाँच साल के अंदर डेटा सेंटर्स की जो टोटल कैपेसिटी है वो कुछ सेवन टू नाइन टाइम्स के आसपास हो जाएगी। तो ये एक और पॉजिटिव बात है, क्योंकि जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ना, रियल एस्टेट और डेटा सेंटर्स दोनों इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा टेलविंड है और दोनों इंडस्ट्री के अंदर ही ये जो कंपनी है वो इनका मैक्सिमम काम कर रही है। अगर आप देखोगे तो इंडिया के अंदर पेनिट्रेशन, जैसे कि आपने पहले ही देखा होगा, तो पेनिट्रेशन भी इंक्रीज हो रहा है इंटरनेट का, स्मार्टफोन का भी पेनिट्रेशन इंक्रीज हो रहा है, ओटीटी और सोशल मीडिया का भी पेनिट्रेशन इंक्रीज हो रहा है। इसलिए इन्हें क्लाउड सर्विसेज सेटअप करने के बाद एक अच्छा खासा रेवेन्यू के अंदर बम्प अप देखने मिल सकता है, क्योंकि आप सबको पता है कि इंडिया के अंदर क्लाउड सर्विसेज की कितनी ज़्यादा नीड है। एक और कंपनी जो है क्लाउड सर्विसेज के अंदर काम करती है, मेरे हिसाब से वो एक ही कंपनी है लिस्टेड स्पेस में, ई टू ई नेटवर्क्स नाम है उस कंपनी का, right, E to E network नाम है उस कंपनी का, जिस वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है, उसका भी मॉडल बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप जाके चेक कर सकते हो उस कंपनी को भी।
उसके ऊपर भी आई थिंक हमारे चैनल पे वीडियो, हाँ उसके ऊपर भी हमारे चैनल पे वीडियो अपलोडेड है, तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना ई टू ई नेटवर्क्स और फिर उसके बाद मेरा नाम सर्च कर लेना, तो आपको उसके बारे में भी एनालिसिस मिल जाएगा। फिर उसके बाद इस कंपनी की कैपेसिटी की बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हो कि डेटा सेंटर इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा बूम है, डेटा सेंटर्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा बूम है। आपके जो डेटा सेंटर्स है गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा डेटा सेंटर्स कंस्ट्रक्ट करो। और एक और रूल पास हो गया है, गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली एक रूल पास किया है कि इंडिया के अंदर का जो डेटा है वो इंडिया के अंदर ही होना चाहिए, इंडिया के बाहर नहीं जाना चाहिए। तो इस रूल की वजह से भी डेटा सेंटर्स के अंदर, नंबर ऑफ डेटा सेंटर्स के अंदर हमें अच्छा खासा बम्प अप देखने मिल सकता है। फिर उसके बाद बात करें तो गवर्नमेंट जो है बहुत सारी पॉलिसीज़ भी प्रोड्यूस कर रही है और दिल्ली एनसीआर जो है one of the hot city है इन इंडिया, तो वहाँ पे डेटा सेंटर्स जैसी जो चीज़ें होती है उनका अच्छा खासा स्कोप है। अब ये जो कंपनी है बेसिकली इसका जो रेसिडेंशियल वाला है वो मैक्सिमम दिल्ली के अंदर है, तो इसलिए मैक्सिमम डेटा सेंटर्स भी वहाँ पे दिल्ली पे ही सेटअप कर रही है, क्योंकि इनके मैक्सिमम रेवेन्यू जो है थोड़ा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन इनका जो है दिल्ली के पास से थोड़ा ज़्यादा है। इनके जो कॉन्सेंट्रेशन है मैक्सिमम मैंने देखा कि आपके नॉर्दर्न साइड है। ऐसे तो कंपनी के जो रियल, रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स है वो डाइवर्सिफाइड है, बट थोड़ा सा तो कॉन्सेंट्रेशन मुझे दिल्ली की तरफ फील होता है इस कंपनी का। फिर उसके बाद बात करें तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो बोलता है कि इनका कुछ मानेसर के अंदर 50 मेगावाट का प्रोजेक्ट आने वाला है, उसके बाद पंचकुला के अंदर कुछ 57 मेगावाट का और 200 मेगावाट का ये राय के अंदर एक फैसिलिटी इंस्टॉल कर रहे हैं, वहाँ पे आ सकता है। इसके साथ साथ इन्होंने एक एमओयू भी बना के रखा है ऑरेंज बिजनेसेस इंडिया टेक्नोलॉजी के साथ साथ। और फिर ये सारी जो चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि टी सी I L के साथ ये मिलकर स्ट्रेटेजिक अलायंस बनाकर ये लोग पार्टनरशिप कर चुके हैं रेलटेल के साथ, और जहाँ पे रेलटेल जो है इनके डेटा सेंटर्स यूज़ करेगा और ये टी सी I L के साथ मिलके ये जो क्लाउड सर्विसेज है वो बनाएंगे। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो कंपनी जो है प्रॉमिस भी कर रहा है कंपनी का मैनेजमेंट कि हमारे जो डेटा सेंटर्स है वो बेस्ट इन क्लास रहेंगे, कॉस्ट उनको बनाने के लिए हमारे पास बहुत कम रहेगा, तो ऑपरेटिंग लेवरेज मैनेजमेंट को अच्छा खासा देखने मिल सकता है। तो ये अच्छी अच्छी चीज़ें जो है मैनेजमेंट कॉन्स्टेंटली प्रॉमिस करते जा रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। फिर आप देख सकते हो कि ये इनके कुछ अपकमिंग और ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है। आप देख सकते हो कि ये तीनों जो है वो मेन इनके डेटा सेंटर्स है। पहला जो है मानेसर है, दूसरा जो है पंचकुला है और थर्ड वाला जो सबसे बड़ा वाला डेटा सेंटर है जहाँ 200 मेगावाट की फैसिलिटी आने वाली है वो राय में है। फिर ये जो है इनके कुछ पार्टनर्स है, जैसे कि आप देख सकते हो कि यूपीएस के लिए इनका जो पार्टनर है वो श्नाइडर इलेक्ट्रिक है, आईटी डिज़ाइन के लिए सिस्को है, एच वी ए सी के लिए मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक है और क्लाइमा वेंटा भी है। इसके साथ साथ फ्लो टाइल्स के लिए यूनिटाइल है। तो ये जितने भी बड़े बड़े नाम हैं, अच्छे खासे बड़े बड़े नाम जो है आपको स्क्रीन पे देखने मिल रहे हैं। तो ये सारे जो है इनके पार्टनर्स है, मतलब पार्टनर्स मतलब ये बेसिकली आपके इंडस्ट्री लीडर्स है फॉर प्रीमियम कंस्ट्रक्शन, और इनके साथ जो है इन्होंने पार्टनरशिप करके रखी है अनंतराज ने डेटा सेंटर्स बनाने के लिए। फिर उसके बाद बात करते हैं तो ये इनका डेटा सेंटर का आपको स्नीक पीक देखने मिल रहा होगा या ये जो मानेसर का डेटा सेंटर है इसका स्नीक पीक है ये। कंपनी के मैनेजमेंट ने अपने इन्वेस्टर्स पीपीटी में दिया हुआ है और ये बेसिकली डेटा सेंटर्स इस तरीके से दिखते हैं और ये जो डेटा सेंटर्स है, अब आपको जैसे ही पता है कि मैक्सिमम जो कंपनीज होती है इंडिया के अंदर ई टू ई के कॉनकॉल के अंदर भी मैंने पढ़ा था कि इंडिया के अंदर मैक्सिमम जो स्टार्टअप्स है, दूसरी कंपनीज है, वो डेटा सेंटर्स की तरफ मूव हो रहे हो, डेटा सेंटर्स की तरफ अडॉप्ट हो रहे हैं, क्योंकि मैक्सिमम जो हमारे स्टार्टअप्स आ रहे हैं वो आपके इंटरनेट स्टार्टअप्स आ रहे हैं और उन्हें जो है डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारे स्टार्टअप्स जो है उनको डेटा सेंटर की नीड लग रही है और डेटा लगेगा ही क्योंकि इनका मैक्सिमम जो बिजनेस है वो डेटा के ऊपर डिपेंड करता है, तो इसलिए डेटा सेंटर्स की नीड भी कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होते जा रही है। फिर एक बार इनके रेसिडेंशियल मार्केट के बारे में बात कर लेते हैं, इनके रेसिडेंशियल पोर्टफोलियो के बारे में। तो दिल्ली एनसीआर के अंदर इनके मैक्सिमम रेसिडेंशियल हाउसेस है, मतलब मैक्सिमम रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स है, यही मतलब था मेरे बोलने का। फिर उसके बाद आप बात करो तो दिल्ली दिल्ली एनसीआर का जो हाउसिंग मार्केट है वो अप साइकिल के अंदर है। इनकी जो इन्वेंट्री है हाउसिंग मार्केट की, जो इनके पास पहले पड़ी थी अनसोल्ड इन्वेंट्री, वो कॉन्स्टेंटली रिड्यूस होते जा रही है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। और फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो दिल्ली एनसीआर का जो रेसिडेंशियल मार्केट है वो तो मुझे मोर ओवर कॉन्स्टेंट ही लगा इतने सालों के अंदर अगर आप देखोगे तो। ये इनके कुछ रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स है जो कि अभी आने वाले हैं और ये इनके कुछ ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है, कमर्शियल प्रोजेक्ट जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। हॉस्पिटैलिटी सेगमेंट के अंदर कंपनी के ये प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, तो ये सारे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो कि आपको पता होना ज़रूरी है, क्योंकि आप किसी भी कंपनी का analysis करते हो तो आपको उस कंपनी का पूरा पिक्चर देखना होता है, आपको उस कंपनी का पूरा business model समझना होता है। फिर हम बात कर लेते हैं कि कंपनी के मैनेजमेंट जो है, मैनेजमेंट ने जो है अपने कॉन कॉल के अंदर क्या बोला। अब कंपनी ने रिसेंटली 1500 का जो रेवेन्यू है वो कंपनी क्रॉस कर चुकी है। इन ये लोग जो है वो विलास वगैरह भी बनाते हैं रेसिडेंशियल हाउसिंग के अंदर, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। और डेटा सेंटर्स ये सेक्टर के अंदर बहुत ज़्यादा टेलविंड्स है। इसके साथ साथ आपको रियल एस्टेट के अंदर भी टेलविंड्स देखने मिल रही है, क्योंकि सारे रियल एस्टेट कंपनीज जो है अच्छे खासे प्री सेल्स के नंबर रिपोर्ट कर रही है। आपका ब्रिगेड एंटरप्राइजेस हो गया, फिनिक्स लिमिटेड हो गया, फिनिक्स मिल्स वाला जो कंपनी है जो कि फिनिक्स मॉल्स बनाती है वो भी कंपनी अच्छे नंबर्स रिपोर्ट कर रही है। और जितने भी रियल एस्टेट प्लेयर्स हैं, गोदरेज भी अच्छे नंबर्स रिपोर्ट कर रहा है, डीएलएफ भी अच्छे खासे नंबर्स रियल रिपोर्ट कर रहा है। तो आप देख सकते हो कि अनंत राज जो है डेटा सेंटर्स के अंदर मेजर प्लेयर है नॉर्थ इंडिया के अंदर, और इनका जो थ्री मेगावाट का जो प्लांट है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, और इनका जो दूसरा एडिशनल थ्री मेगावाट है मानेसर के अंदर वो कुछ अभी दिसंबर तक लाइव हो जाएगा। और दिसंबर तक एक और चीज़ होने वाली है इस कंपनी के साथ कि दिसंबर तक ये जो कंपनी है वो डेट फ्री भी हो जाएगी। फिर उसके बाद बात करें तो कंपनी के मैनेजमेंट ने बताया है कि इनका एक डेटा सेंटर का जनरेट करने का कॉस्ट कुछ अराउंड 26 करोड़ के आसपास जाता है, और ये एक डेटा सेंटर से कुछ 90 लैक्स के आसपास लीज रेवेन्यू जनरेट करेंगे, और वो 90 लैक्स में से 15 लैक्स जो है ऑपरेशनल कॉस्ट रहेंगे इनके, और इनका कुछ एबिटा जो है बेसिकली आपका 75 लैक्स के आसपास बैठ जाएगा। तो ये एबिटा जो है कंपनी जो है जनरेट करेगा एक आपके जो एक मेगावाट के डेटा सेंटर से। फिर उसके बाद तो मतलब यूनिट इकोनॉमिक्स वाइज इस कंपनी को अच्छा खासा फ़ायदा देखने मिल सकता है और आपका जो डेटा सेंटर जनरेट करने का कॉस्ट है वो भी इस कंपनी का कम है। तो इस कंपनी मतलब मुझे ऐसे पर्सनली लगता है अब कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो भी बोलता है कि बाकी जो डेटा सेंटर्स वाले प्लेयर है वो इतने ज़्यादा इस मार्केट के अंदर प्रोग्रेस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अनंतराज जो पेस पे ग्रो कर रहा है वो वो वाले पेस पे नहीं ग्रो कर पाएंगे। अब ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि अनंतराज के पास ऑलरेडी बहुत कुछ रेडी है और ये इन्होंने डेटा सेंटर्स के ऊपर बहुत टाइम पहले से ही काम करना स्टार्ट कर दिया था। ये बस इसे एग्जीक्यूट करने के लिए वेट कर रहे थे और अभी इन्होंने इसका एग्जीक्यूशन भी स्टार्ट कर दिया। कोई अगर नए प्लेयर को इस इंडस्ट्री के अंदर आना है तो उसे मिनिमम तीन से चार साल तो पूरी हर एक चीज़ समझने में लग जाएगा। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से इस कंपनी के पास एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी है। बट अगर कोई किसी को इस इंडस्ट्री के अंदर पेनिट्रेशन करना है तो बहुत ज़्यादा फंडिंग लगा कर भी पेनिट्रेट कर सकता है। तो ऐसा नहीं है कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज रहेगा, मतलब अगर बड़े प्लेयर को एंटर करना है तो वो अच्छा खासा फंडिंग लगा के एंटर कर सकता है इस सेगमेंट के अंदर। फिर उसके बाद बात करें तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो बोलता है कि अब इनके जो लैंड डेटा सेंटर्स का जो कॉस्ट है वो ज़्यादा, लैंड का जो कॉस्ट है वो बेसिकली ज़्यादा सब्सटेंशियल पार्ट नहीं है उस डेटा सेंटर का। और किसी को भी अगर डेटा सेंटर लीज पे लेना है तो उसे दस से पंद्रह साल लीज पे लेना पड़ेगा, जो कि कंपनी के मैनेजमेंट के लिए एक्चुअली एक पॉजिटिव बात है, क्योंकि आपको एक फिक्स्ड कॉन्ट्रैक्ट मिल गया ना कि दस से पंद्रह साल आपको फ्री रेंट, फ्री रेंट मतलब आपको बेसिकली डेटा सेंटर लेंड कर कर रेंट आ रहा है आपके पास खुद से, तो ये एक पॉजिटिव बात हो जाती है। और इनका जो क्लाउड सर्विसेज वाला जो बिजनेस है वो भी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है। टी सी I L के साथ ये लोग पार्टनरशिप करके क्लाउड सर्विसेज वाला जो बिजनेस है वो स्टार्ट कर रहे हैं। ये जो बिजनेस है, ये जो बिजनेस है क्लाउड सर्विसेज वाला, ये पायलट के अंदर है। इसके ऊपर मैनेजमेंट जो है बिल्कुल भी नंबर्स आउट नहीं कर रहा है, क्योंकि बिजनेस, अब बात भी सही है, क्योंकि बिजनेस कंप्लीटली पायलट स्टेज के अंदर है, हमें पता नहीं है कि इसका एग्जीक्यूशन कैसा होगा, अच्छा होगा ख़राब होगा, तो इसलिए मैनेजमेंट भी नंबर्स इस बिजनेस के लिए दे नहीं रहा है। और अगर आप देखोगे तो सेवेंटी फाइव लैक्स अगर आप एबिटा कंसिडर करोगे तो थ्री हंड्रेड मेगावाट्स के लिए ये मैनेजमेंट आराम से कुछ two thousand five hundred to three thousand crore के आसपास जो है वो रेवेन्यू जनरेट कर लेगा। तो ये हमें देखने मिल सकता है आगे कुछ टाइम बाद, मतलब एफ आई ट्वेंटी एट तक हम देख सकते हैं कि कंपनी के जो रेवेन्यूज़ है डेटा सेंटर से ही सिर्फ थ्री हंड्रेड करोड़ के आसपास तक आ जाएंगे, तो जो कि एक पॉजिटिव बात है। हाँ, एफ आई ट्वेंटी एट तक ही, क्योंकि इन्होंने फोर टू फाइव ईयर्स का प्लानिंग दिया ना, तो एफ आई ट्वेंटी एट तक ही हम कंसिडर करेंगे, तो थोड़ा कंजर्वेटिव केस भी हो गया। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि कंपनी बोलती है, कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो बोलता है कि डेटा सेंटर जो है इंडिया के लिए एक बहुत नया बिजनेस है, अभी तक इसमें बहुत ज़्यादा कम प्लेयर्स है, तो कंपनी के मैनेजमेंट के पास एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी है, बट इसके साथ साथ थोड़ा लैक ऑफ नॉलेज भी है। तो इस तरीके से कंपनी के मैनेजमेंट को जो है कोप अप करना पड़ेगा, बेसिकली हमें वेट करना पड़ेगा। ये कंपनी जो है बड़ी अट्रैक्टिव से बेट लगी मुझे, बट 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 हमें इनका एग्जीक्यूशन ट्रैक करना पड़ेगा, क्योंकि प्लान जो है कंपनी के बहुत ज़्यादा अच्छे, बट हमें अच्छे से देखना पड़ेगा कि ये जो प्लान्स है वो एग्जीक्यूट कर पा रहा है क्या।
एक्सक्यूज मी क्योंकि बहुत सारी जो कंपनीज़ होती है वो अच्छे खासे डेटा के नंबर्स रिपोर्ट कर देती है मतलब बोल देती है कि हम ये करेंगे, ये गाइडेंस देंगे फिफ्टी परसेंट गाइडेंस देंगे, लेकिन हर कंपनी जो है वो पूरा नंबर फुलफिल नहीं कर पाती है। बहुत सारी कंपनीज़ होती है ना जो कि पूरा नंबर फुलफिल नहीं कर पाती है, ऐसे बहुत सारे लिस्टेड स्पेस के अंदर कंपनीज है जो कि अपनी गाइडेंस पूरी नहीं कर पाती है। तो स्टॉक मार्केट भी जो है उन्हें अच्छी खासे तरीके से मारा पीटी करता है उन स्टॉक्स के साथ और उन्हें गिरा देता है बेसिकली। तो ये स्टॉक्स के अंदर हमें अच्छे खासे, फिर हम सोचते हैं कि भाई इस स्टॉक के अंदर रिडक्शन क्यों आ रहा है, तो अब देख लो कि मैनेजमेंट ने जो गाइडेंस दिया होगा वो मैनेजमेंट ने मीट नहीं किया होगा और उस एक्सपेक्टेशन के हिसाब से जो स्टॉक प्राइस ऊपर जा रहा था वो ऑटोमेटिक नीचे आने लगता है। तो ये सारी बातें जो है हमने अनंतराज के बारे में की। इस वीडियो को बस इतना ही रखेंगे अनंतराज के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना और ऐसी और वीडियोस के लिए कमेंट में आकर बता देना कि आपको कौन से कंपनी के बारे में एनालिसिस चाहिए। कुछ डिटेल्स मैंने शायद से मिस कर दी हो क्योंकि ये जो वीडियो है मैं सेकेंड टाइम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो हो सकता है कुछ डिटेल मिस कर दी हो। तो अगर मुझे ऐसे पर्सनली फील होता है कि मैंने कुछ डिटेल्स मिस की है तो मैं कमेंट सेक्शन में वो जो फर्स्ट कमेंट है उस पर पिन कर कर रख दूंगा जो भी डिटेल्स मैंने मिस की है इस कंपनी के बारे में। बाकी इस वीडियो में बस इतना ही था। कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक कर देना वीडियो। और, और, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो वीडियो में हमने अनंतराज के बारे में बात की है ये एजुकेशनल पर्पज़ के हिसाब से की है, ये कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। तो छोटे बच्चे जैसे, जैसे जाकर सीधा स्टॉक मार्केट में जाकर इस कंपनी पर पैसे मत लगा देना क्योंकि ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो का मेन पर्पस यही था कि आपको एनालिसिस प्रोवाइड हो जाए इस कंपनी की, ताकि आप खुद डिसीजन ले सको। That's it, thank you for watching.